हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे single line to ground fault through impedance. मतलब हम लोगों ने इसके पहले जब single line to ground fault पढ़ा था तो हमने ये पढ़ा था कि एक लाइन जो है वो थ्री फेज अनलोडेड जनरेटर की वो एक लाइन जो है वो डायरेक्ट ग्राउंड से कनेक्ट हो जाती है। लेकिन मान लीजिए वो डायरेक्ट ग्राउंड से कनेक्ट होने के बजाय किसी इंपीडेंस के थ्रू यदि ग्राउंड से कनेक्ट होती है तब उसके बिहेवियर में क्या चेंज आएगा, ये अब हम लोग स्टडी करके देखते हैं। तो ये हमारा एक अनलोडेड जनरेटर है, ठीक है। इस अनलोडेड जनरेटर में फेज ए में एक फॉल्ट आ रहा है और फॉल्ट का जो इंपीडेंस है वो जेड एफ है। मान लीजिए वो जिस भी मीडियम के थ्रू फॉल्ट आ रहा है उसका इंपीडेंस क्या है, जेड एफ है, ठीक है। तो ये हो गई हमारा एक अनलोडेड जनरेटर जिसमें हम single line to ground fault पढ़ने वाले हैं, ठीक। हम लोग देखते हैं कि हमको ऑब्जर्वेशन से क्या क्या पता चल रहा है। तो हमको ऑब्जर्वेशन से पता चल रहा है क्योंकि जनरेटर अनलोडेड है, इसका मतलब है कि उसमें आईबी और ये आईसी की वैल्यू जो होंगी वो जीरो होंगी क्योंकि कोई भी लोड कनेक्टेड नहीं है, इसलिए IB is equal to zero और IC is equal to zero. क्योंकि ये वाली जो लाइन है वो ग्राउंड से कनेक्ट हो रही है तो इसका मतलब है कि इसका जो वोल्टेज होगा V A is equal to होगा I A into Z F, है ना। तो ये आई ए है और ये जेड एफ है, तो I A multiplied by Z F हो जाएगा इसका वोल्टेज अबो ग्राउंड, तो हो गया V A is equal to I A Z F. तो ये हमारी हो गई बाउंड्री कंडीशंस और इनकी सहायता से अपन आगे की चीजों को कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले अपन कैलकुलेट करते हैं सीक्वेंस करंट्स। तो सीक्वेंस करंट्स में आई ए वन का फॉर्मूला हमको पता है, one by three I A plus A by I B plus A square I C, ठीक है। तो आई ए वन क्या हो जाएगा, क्योंकि आई बी जीरो है, आई सी जीरो है, देखिए ये I B zero I C zero है, तो ये दोनों जीरो हो जाएंगे टर्म, तो बचेगा सिर्फ one by three I A. Similarly यदि हम आई ए टू निकालें तो उसका फॉर्मूला है one by three I A plus A square I B plus A I C, इसमें भी कितना आ जाएगा, one by three I A आ जाएगा, I A two is equal to भी, क्योंकि ये आई बी जीरो ये आई सी जीरो, फिर से दोनों जीरो हो जाएंगे, बचेगा सिर्फ आई ए बाई थ्री। यदि हम निकालना चाहें आई ए जीरो तो उसका फॉर्मूला होता है one by three I A plus I B plus I C, फिर I B zero I C zero है तो फिर क्या बचेगा, I A zero is equal to I A by three. तो हमको अल्टीमेटली रिजल्ट क्या मिल रहा है, हम लोग ये तीनों को यदि देखते हैं तो I A one is equal to one by three I A, I A two is equal to one by three I A, I A zero is equal to one by three I A. तो इसका मतलब है कि I A one is equal to I A two is equal to I A zero whole is equal to आ रहा है आई ए बाय थ्री। तो ये हमारा एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट आ जाता है in case of single line to ground fault. <clears throat> दूसरी चीज अपन देखते हैं कि V A is equal to I A into Z F है, तो इसको भी अपन लिख लें V A is equal to I A into Z F, और आई ए की वैल्यू क्या होगी तो वो हो जाएगी थ्री आई ए वन, तो हम लिख सकते हैं three I A one Z F, ठीक है। यहां से पता चल रहा है अपने आई ए इज इक्वल टू क्या होगी, ये थ्री इधर जाएगा तो बचेगा I A is equal to three I A one Z F, तो ये हो जाएगा V A is equal to three I A one Z F, हमारा एक रिजल्ट और आ गया। वी ए का फॉर्मूला क्या होता है, तो वी ए का फॉर्मूला हम जानते हैं वो होता है V A one plus V A two plus V A zero is equal to क्या हो जाएगा? Three I A one Z F clear है? तो यहीं से हम एक रिज़ल्ट और निकाल लेते हैं कि I A one is equal to एक फॉर्मूला और क्या आ जाएगा? तो हो जाएगा V A one plus V A two plus V A zero whole divided by three upon Z F हो जाएगा। थ्री अपॉन जेड एफ़ तो ये भी आई ए वन का एक फॉर्मूला और हमको मिल जाएगा। तीनों sequence voltages divided by three into Z F ये फॉर्मूला हो जाता है पॉजिटिव सीक्वेंस करंट का, ठीक है? अब हमको कुछ फॉर्मूले और पता है, जैसे हमको पता है कि V A one is equal to होता है E A minus I A one Z one ठीक है? V A two is equal to होता है minus I A two Z two V A zero is equal to होता है minus I A zero Z zero. ये हमको फॉर्मूले पहले से पता है, सीक्वेंस वोल्टेजेस के फॉर्मूले फॉर एन अनलोडेड जनरेटर, है ना। अब हमको ये भी मालूम है कि ये I A two is equal to I A one है, I A zero is equal to I A one है, तो क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं minus I A one Z two, और इसको भी लिख सकते हैं अपन minus I A one Z zero, ठीक है। तो वी ए वन की वैल्यू ये हो गई, वी ए टू की वैल्यू ये हो गई, वी ए जीरो की वैल्यू ये हो गई, और इन तीनों को जब हम जोड़ते हैं तो क्या आता है वी ए। तो V A is equal to आता है, यहाँ से देखो V A one plus V A two plus V A zero, V A one की जगह मैं ये रख देता हूँ तो ये हो जाएगा E A minus I A one Z one, ठीक है, प्लस वी ए टू, और वी ए टू की जगह मैं क्या रखूंगा minus I A one Z two, तो ये हो जाएगा minus I A one Z two. Similarly ये वी ए जीरो है, वी ए जीरो की जगह मैं क्या रखूंगा minus I A one Z zero, तो ये हो जाएगा minus I A one Z zero. Whole is equal to क्या होता है, होल is equal to होता है three I A one Z F, तो ये हो जाएगा three I A one Z F, ठीक है। वही चीज मैंने की है, सिंपली कुछ नहीं किया है, V A one plus V A two plus V A zero is equal to three I A one Z F वाले फॉर्मूले को यूज किया है, तो ये सेम टू सेम रख दिया है, इन तीनों की जगह पर ये तीनों वैल्यूज मैंने पुट कर दी और कुछ नहीं किया। अब सब में से मैं I A one, I A one, I A one common निकालता हूँ और सबको उस तरफ ले जाता हूँ। देखो ई ए को इस तरफ रख रहा हूँ मैं सिर्फ, E A is equal to इस तरफ रखा है मैंने, उस तरफ जाने के बाद ये आई ए वन प्लस हो जाएगा, अंदर क्या बचेगा जेड वन, यहां से आई ए वन कॉमन निकला तो क्या बचेगा प्लस जेड टू, यहां से आई ए वन कॉमन निकला तो क्या बचेगा प्लस जेड जीरो, ठीक है। अपन यहां पहुंच गए तो यहां पर पहले से क्या है three I A one Z F, I A one बाहर निकल गया तो क्या बचेगा थ्री जेड एफ, यहां से आई ए वन निकलेगा तो थ्री जेड एफ बचेगा, तो ये हो गया हमारा फॉर्मूला। अब अपन निकालते हैं यहां से आई ए वन यदि हम निकालते हैं तो क्या आ जाएगा E A upon Z one plus Z two plus Z zero plus three Z F. तो ये आई ए वन का एक फॉर्मूला हमको और मिल गया है, ठीक है। तो हमको इतनी चीजें मिल गई हैं आई ए वन के बारे में हमको पता चल गया, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं कि इसका, क्योंकि हमको सारी चीजें पता चल गई हैं, देखो हम लोगों को आई ए वन का फॉर्मूला मिल गया है, I A one, I A two, I A zero मिल गया है, कितना आ रहा है आई ए अपॉन थ्री। हमको वी ए पता चल गया था, हमको आई ए वन का एक फॉर्मूला ये मिल गया था, और एक्चुअल में आई ए वन का formula in terms of this voltage और सीक्वेंस इंपिडेंसेस के टर्म्स में भी हमको मिल गया है। अब अपन बनाएंगे इसका सीक्वेंस नेटवर्क। तो सीक्वेंस नेटवर्क कैसा बनेगा, देखिए इसको बनाने का एक तरीका क्या है कि सबसे पहले तो हम देखें कि सीक्वेंस करंट जो है वो तीनों आपस में बराबर हैं, ठीक है। तो ये हमारे सीक्वेंस नेटवर्क है, ठीक है। ये पॉजिटिव सीक्वेंस नेटवर्क है जिसमें एक वोल्टेज होता है, एक करंट होता है, मतलब एक इंपिडेंस होता है और एक पॉजिटिव सीक्वेंस करंट होता है। ये वाला जो वोल्टेज होता है ये कहलाता है अपना वी ए वन। जो नेगेटिव सीक्वेंस डायग्राम होता है वो कैसा रहता है, उसमें ये वाला हमारा होता है वी ए टू, इसमें से फ्लो होने वाला करंट होता है आई ए टू और इसका जो इंपिडेंस होता है वो होता है जेड टू। सिमिलरली इसका इंपिडेंस होता है जेड जीरो, इससे जाने वाला करंट होता है आई ए जीरो और इसके अक्रॉस वोल्टेज होता है वी ए जीरो। ये हमारे तीन सीक्वेंस नेटवर्क्स होते हैं। तो ये हमारे तीन सीक्वेंस नेटवर्क हो गए, positive sequence, negative sequence, zero sequence. तीनों के बारे में एक खास बात यह है कि तीनों का जो करंट आया था हमारा I A one is equal to I A two is equal to I A zero आया था, मतलब तीनों सीक्वेंस करंट्स जो थे आपस में बराबर थे। ये तीनों करंट्स आपस में बराबर होंगे, ठीक है। बराबर करने के लिए हम इनको ऐसे जोड़ देते हैं। तो अब क्या होगा, जो करंट यहां से जा रहा है वो यहां से जाएगा और वही करंट सेम यहां से जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज हमको क्या पता चल रही है कि ये जो करंट है, जो पॉजिटिव सीक्वेंस करंट है, यदि अपन माने क्योंकि तीनों बराबर हैं तो तीनों करंट जो हैं वो किसके बराबर है, तीनों सीक्वेंस वोल्टेजेस का summation divided by three Z F, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये देखिए, ये वाला वोल्टेज प्लस ये वाला वोल्टेज प्लस ये वाला वोल्टेज इज इक्वल टू ये यहां का वोल्टेज होगा, ठीक है। ये वोल्टेज प्लस ये वोल्टेज प्लस ये वोल्टेज इज इक्वल टू ये टोटल वोल्टेज, ठीक है। तो ये टोटल वोल्टेज लिखा है हमारा, टोटल वोल्टेज डिवाइडेड बाय क्या है, थ्री जेड एफ। तो टोटल वोल्टेज का समेशन कब आएगा, जब अपन लूप को क्लोज करेंगे। तो ये अपन ऐसे करके लूप को क्लोज करेंगे, लेकिन साथ में थ्री जेड एफ से डिवाइड भी करना है। तो ये वाला जो इंपिडेंस हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री जेड एफ, ठीक है, क्लियर है। तो हम लोगों को पता चल गया कि यहां पर जो इंपिडेंस लगा है उसकी वैल्यू क्या है, थ्री जेड एफ होगी, ठीक है। अब क्या इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो देखो V A one plus V A two plus V A zero divided by three Z F करेंगे तो यहाँ का करंट आ जाएगा। तो यहाँ का current I A one, I A two, I A zero जो कि सब आपस में बराबर है। यदि हम इस फॉर्मूले से अपन वेरीफाई करना चाहें इस नेटवर्क को तो क्या सेटिस्फाई हो रहा है, देखिए तो I A one is equal to क्या है, E A upon Z one plus Z two plus Z zero plus three Z F, मतलब एक वोल्टेज डिवाइडेड बाय चार इंपिडेंसेस। तो है क्या ऐसा, देखिए इस पूरे नेटवर्क में सिर्फ एक वोल्टेज है E A divided by total impedance कितना है, टोटल इंपिडेंस है Z one, Z two, Z zero plus three Z F. तो मतलब ये वाली इक्वेशन भी जो है वो इस नेटवर्क से सेटिस्फाई हो रही है। तो इसका मतलब है कि जब भी अपना single line to ground fault through an impedance आता है तब हमारे जो तीनों सीक्वेंस करंट्स हैं वो आपस में बराबर होते हैं।
जो करंट्स की वैल्यू होती है वो होती है E upon Z one plus Z two plus Z zero plus three Z F और जो सीक्वेंस नेटवर्क्स होते हैं वो थ्री जेड एफ इंपिडेंस के अक्रॉस सब सीरीज में कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया all about single line to ground fault through an impedance, ठीक है। Thank you.